मैं आज पन्लाब के भाजपा कार करता होगी भी विशेर प्रसंसा करूँगा उन्होंने विप्रिक परिसितियों में जिस प्रकार पार्टी का जण्डा बुलंद किया है पुआने वारे समय में पन्लाब में भाजपा की मजबूती को बेश की मजबूती को एक अहम स्थान के रुपे विक्सित करेंगे ये मेरा पुरा विश्वास है पंजाब में भाजपा एक शक्ति के रुपे उपर दी है यह मैं अपने आखों के सामने देख रहा हूं दोस्तों सीमावर्ती राज्य होने के नाते पंजाब को अलगावादी राजनीती से सतर कर रखना भाजपा का कायर करता जान की बाजी लगा करके भी इस काम को करता रहेगा आने वाले पांच सालों में भाजपा का हर कायर करता वहाँ इस दावित्व को जोर सोर से निभाने वाला है ये विश्वास मैं पंजाब की जन्ता को आज देना चाहता हूँ साथियों ये चुनाव ऐसे समय में हुए है जब दुनिया सो साल के सबसे बड़े कोरोना जैसी महामारी के संकट से लड़ रही है पुरी मानव जाथ पुरा विश्वा सो साल मैं ऐसी बिमारी नहीं देखी ऐसी मुसिबत से लड़ना नहीं पड़ा है ये जैसे कुछ कम था तो युद्धने भी विश्व की चिंताएं बढ़ाई है इन परिस्थियों में दुनिया भर की सप्लाई चेन छिन भिदल हो गई है दो साल से सप्लाई चेन पर बहुती विप्रिक प्रभा हुआ और युद्धने उसमें और जोड दिया इन चुलोतियों से निपटने के लिए भारत ने जो कदम उठाएं आर्थिक स्तर पर जो फैसले लिए गरीब कल्यार के जो फैसले लिए उन सभी ने भारत को सम्वल कर आगे बढ़ने में बहुत मदद की भारत बचपाया है क्योंकि हमारी नीतियां जमीन से जुड़ी रही हमारी नीतियां जमीन से जुड़ी रही और हमारे प्रयास निष्ठा और नियत की पट्री पर अभिरत आगे बढ़ते रहे जहाँ जहाँ डबल इंजिन की सरकार रही वहाँ पर जन्ता के हितों की डबल सुरक्षा हुई और विकास के कारियों की गति भी तेज हुई इस समय जो युद्ध चल रहा है उसका प्रभाव प्रत्यक्ष और प्रोक्ष रुप से दुनिया के हर देश पर पड़ रहा है भारत सांती के पक्ष में है बात्तित से हर समस्या को सुल जाने के पक्ष में है लेकिन जो देश सीधे जंग लड़ रहे है भारत का उनसे आर्थिक दरस्ति से सुरुख्षा की दरस्ति से सिख्षा की दरस्ति से राज नितिक दरस्ति से ना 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 है